Hi guys, welcome back to Pepcoding. इस वीडियो में देखने वाले हैं किस तरह एक कॉन्ट्रैक्ट में से किसी अकाउंट पर, किसी Ethereum अकाउंट पर या किसी दूसरे कॉन्ट्रैक्ट में ईथर सेंड किए जाते हैं, ठीक है। ये इस वीडियो हम सीखेंगे, ठीक है। इससे पहले यार हमने दो वीडियो करी थी, इससे पहले दो और वीडियो करी हैं, इसे रब करता हूँ। हाँ, एक वीडियो थी पेबल के ऊपर, दूसरी वीडियो थी कॉल बैक एंड रिसीव के ऊपर, ठीक है यार। ये दो वीडियो हम करके आए हैं ऑलरेडी। इन दोनों वीडियो में जो भी कॉन्सेप्ट मैंने आपको सिखाया था वो यार आपको अच्छे से आना चाहिए, तभी इस वीडियो में बताई गई बातें आपको समझ में आएंगी, ठीक है। मैंने इन दोनों वीडियो में आपको सिखाया था किसी एक कॉन्ट्रैक्ट के अंदर किस तरह हम ईथर डिपॉजिट करते हैं, ठीक है। किसी एक कॉन्ट्रैक्ट में हम ईथर डिपॉजिट करते हैं किसी अकाउंट से, ठीक है, किसी Ethereum अकाउंट से किस तरह कॉन्ट्रैक्ट में ईथर डिपॉजिट किए जाते हैं, ये हमने आपको सिखा दिया था ऑलरेडी उन दो वीडियोस में, ठीक है। चलिए जी अब आगे बढ़ते हैं। तो तीन तरीके होते हैं मेरे पास, तीन तरीके होते हैं किसी अकाउंट में या किसी दूसरे कॉन्ट्रैक्ट में एक कॉन्ट्रैक्ट से ईथर भेजने के। यानी कि क्या कहना चाहता हूं मैं, मैं कहना चाहता हूं एक कॉन्ट्रैक्ट मेरे पास, इसके अंदर ईथर है कुछ, ठीक है, इसके अंदर कुछ ईथर है, ठीक है। मैं चाहता हूं किसी अकाउंट में या किसी दूसरे कॉन्ट्रैक्ट में ईथर भेजना, ठीक है। तो मेरे पास क्या है, मेरे पास तीन तरीके हैं इसके, तीन वेज हैं, तीन फंक्शन है मेरे पास। वो तीन फंक्शन क्या है, पहला फंक्शन है यार सेंड, दूसरा फंक्शन है यार Transfer, तीसरा फंक्शन है यार कॉल, ठीक है। ये तीन फंक्शन होते हैं मेरे पास। अब इन तीन फंक्शन के बारे में जानेंगे। इन तीन फंक्शन से मैं आपको अकाउंट में सेंड करके दिखाऊंगा ईथर्स और फिर दिखाऊंगा आपको कॉन्ट्रैक्ट में सेंड करके ईथर्स, ठीक है। चलिए यार शुरू करते हैं, इसको हटाते हैं, रब करते हैं। ओके, तो जी सबसे पहला फंक्शन है मेरे पास सेंड फंक्शन। सबसे पहला फंक्शन है मेरे पास send function. Send function use करते हैं हम किसी भी एड्रेस पर, किसी भी एड्रेस पर ईथर सेंड करने के लिए, ठीक है। सेंड फंक्शन का यूज करते हैं। एड्रेस कोई भी हो सकता है, किसी भी अकाउंट का एड्रेस हो सकता है या किसी कॉन्ट्रैक्ट का एड्रेस हो सकता है, ठीक है। जब मैं एड्रेस की बात कर रहा हूं तो मेरा मतलब यहाँ पे किसी भी अकाउंट पर या फिर किसी भी स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के एड्रेस पर मैं किसी पे भी ईथर सेंड कर सकता हूँ सेंड फंक्शन का यूज करते हुए, ठीक है। चलिए यार, ऐसी मेरे पास Transfer होता है, ऐसी मेरे पास कॉल होता है, सब में थोड़ी थोड़ी वेरिएशन होती है। वेरिएशन क्या है वो बताने के लिए पहले सेंड फंक्शन एक्सप्लेन करता हूँ अच्छे से, ठीक है। चलिए जी, सेंड फंक्शन में यार क्या होता है, जब मैं ईथर सेंड करता हूँ सेंड फंक्शन का यूज करते करके, तो मुझे क्या मिलता है रिटर्न में, रिटर्न में मुझे एक बूल वैल्यू मिलती है, ठीक है, जो कि कहती है ट्रू जब मेरी ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो जाती है और फॉल्स जब यह ट्रांजैक्शन फेल हो जाती है, ठीक है। ये मुझे रिटर्न में मिलता है कब, जब सेंड फंक्शन का यूज करता हूं मैं किसी भी एड्रेस पर ईथर सेंड करने के लिए, ठीक है, सिंपल। अच्छा जी, और दूसरी बात यार, ये जो सेंड फंक्शन होता है ना, इसकी एक लिमिट होती है, इसकी एक लिमिट होती है। लिमिट क्या होती है, लिमिट होती है यार इसकी टू थाउज़ेंड थ्री हंड्रेड गैस की, ठीक है। इतने ही गैस के ऑपरेशन को परफॉर्म कर सकता है। मतलब मतलब क्या हुआ इस चीज़ का यार, देखिए पहले इसको हटाता हूँ, इसको हटाता हूँ। तो इस बात का मतलब क्या हुआ, इस बात का ये मतलब हुआ कि जब भी हम Ethereum प्लेटफॉर्म पर, Ethereum प्लेटफॉर्म पर कोई भी ऑपरेशन करते हैं तब क्या होता है, कुछ ना कुछ गैस हमें पे करनी पड़ती है, हर ऑपरेशन की, हर ट्रांजैक्शन की गैस पे करनी पड़ती है हमें, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, सेंड फंक्शन का यूज करके किसी एड्रेस पर क्या भेज रहा हूँ, ईथर भेज रहा हूँ, ठीक है। तो मुझे गैस पे करनी पड़ेगी, ठीक है। अगर वो गैस 2300 से ज़्यादा है तो मेरा सेंड फंक्शन फेल हो जाएगा, सेंड फंक्शन फेल हो जाएगा, मुझे आ जाएगा एक एरर आ जाएगी आउट ऑफ गैस की, आउट ऑफ गैस की एरर आ जाएगी और रिटर्न में क्या आएगा मेरे पास, फॉल्स आ जाएगा, रिटर्न में मेरे पास फॉल्स आ जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो गैस लिमिट है, जो गैस लिमिट है सेंड फंक्शन की वो है 2300। एक इस तरह का मेरा ऑपरेशन हो रहा है, एक इस तरह का मेरा ऑपरेशन होता है जिसमें सेंड फंक्शन का यूज करके मैं कहीं पे ईथर सेंड कर रहा हूँ, मैं कहीं पे ईथर सेंड कर रहा हूँ जहां पे मेरी कॉस्ट लग रही है 2300 से ज़्यादा, गैस की कॉस्ट मेरी इससे ज़्यादा लग रही है, ठीक है, जहाँ ईथर सेंड कर रहा हूँ, तो जी वहाँ पे सेंड फंक्शन काम नहीं करता, ये इसकी लिमिटेशन है, ठीक है जी। और क्या लिमिटेशन है इसकी, एक और लिमिटेशन है इसकी यार, ये क्या करता है ना, अगर मेरी ट्रांजैक्शन फेल हो रही है, फेल हो रही है, मेरी ट्रांजैक्शन फेल हो रही है, तो जितनी भी गैस, गैस होती है ना सारी की सारी यूज़ कर लेता है, सारी की सारी यूज़ कर लेता है। ऐसे नहीं होता कि गैस वापस कर देता है, रिवर्ट नहीं होता कुछ भी, कुछ भी रिवर्ट नहीं होता है, लिख देता हूँ साइड में, कुछ भी रिवर्ट नहीं होता है, ठीक है। इसीलिए हमेशा सेंड को ना आप जब यूज़ करेंगे, वैसे तो सेंड को यार यूज़ ही नहीं करा जाता है, हम यूज़ करते हैं ट्रांजैक्ट को या फिर कॉल को, इन दो का ही यूज़ होता है अब, ठीक है। लेकिन अगर आप सेंड फिर भी यूज़ कर रहे हैं तो आप रिक्वायर के साथ ही यूज़ करिए, रिक्वायर के साथ ही यूज़ करिए। रिक्वायर में चेक कर लीजिए क्या जो ऑपरेशन करने जा रहा हूँ इसकी कॉस्ट इससे कम है या नहीं है, ठीक है, 2300 से कम है या नहीं है। अगर ऐसा नहीं होगा तो ट्रांजेक्शन तो फेल हो ही जाएगी और सारी की सारी गैस यूज़ भी हो जाएगी, ठीक है। और अगर उस फंक्शन के अंदर, उस फंक्शन के अंदर आपने स्टेट वेरिएबल के अंदर कुछ चेंज कर रखे होंगे, उस फंक्शन के अंदर जहां आप गैस सेंड कर रहे हैं, ईथर सेंड कर रहे हैं, सेंड फंक्शन का यूज़ करके, वहां पे क्या होगा ना यार, वहां पे एक सेकंड इसको हटाता हूँ, थोड़ा ज़्यादा गंदा हो गया। वहां पे ना अगर आप स्टेट वेरिएबल कुछ भी चेंज कर रहे हैं, जहां भी आपने सेंड किया है ईथर सेंड फंक्शन का यूज करके स्टेट वेरिएबल को चेंज किया है, तो यार वो जो चेंज होंगे ना, ट्रांजैक्शन तो फेल हो गई, ट्रांजैक्शन तो फेल हो गई, ठीक है। स्टेट वेरिएबल में जो भी चेंज आएगा वो वैसा का वैसा हो जाता है, चेंज रह जाता है, ठीक है, चेंज रह जाता है ट्रांजैक्शन फेल होने के बाद भी, ठीक है। तो अगर मैं चाहता हूँ कि रिवर्ट हो जाए, ये रिवर्ट हो जाए चेंज, तो मुझे रिक्वायर का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। जब मैं सेंड यूज़ करता हूँ तो मुझे रिक्वायर यूज़ करना चाहिए दो कारण की वजह से। पहली बात, स्टेट वेरिएबल में अगर कुछ चेंज हो रहा है इन केस ऑफ कि हमारा सेंड जो हमने किया ईथर वो फेल हो गया है, तो रिवर्ट हो जाना चाहिए स्टेट वेरिएबल में। दूसरा यार क्या था कि मेरी गैस वापस हो जानी चाहिए, ठीक है, जितनी मेरी गैस बची है वो वापस हो जानी चाहिए, इसलिए हम रिवर्ट का ओ रिक्वायर का यूज़ करते हैं कहाँ, सेंड फंक्शन के अंदर, जब हम सेंड फंक्शन का यूज़ करते हैं ईथर सेंड करने के लिए, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना, ये सारी बातें बोल यार, इसे लिख लेना, ठीक है, इसे सब लिख लेना अच्छे से, दोबारा से वीडियो को पीछे करके यार जाना और जो सारी बातें बोली उन्हें अच्छे से लिख देना, कहीं मिलेगी नहीं ये बातें, ठीक है। साइड में लिख देता हूँ थोड़ा सा, सेंड 2300 गैस, ठीक है। रिटर्न क्या करता है, बूल वैल्यू, ठीक है, सक्सेस के लिए ट्रू, फेलियर के लिए फॉल्स, ठीक है। एंड हमें यूज़ करना चाहिए रिक्वायर का जब भी हम सेंड फंक्शन का यूज़ कर रहे हों ईथर सेंड करने के लिए किसी भी एड्रेस पर, ठीक है। और क्यों करना चाहिए, दो कारण की वजह से। पहला दूसरा, पहला कारण है स्टेट वेरिएबल में अगर कुछ चेंज हो रहा होगा तो रिवर्ट हो जाएगा, ठीक है, अगर रिक्वायर का यूज़ करता है। दूसरा कारण ये है गैस जो बची होगी हमारी, फेल होने के बाद जो भी गैस बची होगी हमारी, वो गैस भी वापस आ जाएगी हमारे पास, ठीक है, गैस कॉस्ट भी वापस आ जाएगी। चलिए यार समझ गए, सेंड का ये था सारा कच्चा चिट्टा, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं Transfer के बारे में, ठीक है। तो Transfer फंक्शन जो होता है, Transfer फंक्शन जो होता है इसमें क्या होता है, इसमें भी गैस की लिमिट होती है 2300 गैस की, ठीक है। पर इसमें क्या होता है, कुछ भी रिटर्न नहीं होता, इसमें कुछ भी रिटर्न नहीं आता हमारे पास, कुछ भी बूल वगैरह कुछ भी रिटर्न नहीं आता है। पर इसमें क्या खासियत है, कुछ खासियत होगी तभी तो Transfer का यूज़ करते हैं हम सेंड के ऊपर, ठीक है। इसकी खासियत क्या है, ये रिवर्ट कर देता है चेंजेस को अगर ट्रांजैक्शन फेल हो जाती है खुद ब खुद, हमें रिक्वायर की यूज़ करने की जरूरत नहीं है, हमें रिक्वायर वगैरह यूज़ करने की जरूरत नहीं है, खुद ही रिवर्ट कर देता है सारे चेंजेस को, ठीक है। या जो गैस बचती है उसे भी रिवर्ट कर देता है, ठीक है, उसे भी वापस भेज देता है हमारे पास ही, ठीक है। तो इसके पास ये इनबिल्ट होता है, ये रिवर्ट वाली फंक्शनलिटी इसके पास इनबिल्ट होती है Transfer के पास। बस इसके पास क्या कॉमन होता है, सेंड और इसके अंदर 2300 गैसेज वाली चीज़, ठीक है। चलिए जी, तो ये Transfer के बारे में बात हो गई। अब इसके बारे में बात करते, इसके बाद बात करते हैं हम कॉल के बारे में। कॉल का यूज़ करके अगर हम ईथर सेंड करते हैं किसी भी एड्रेस पर, तो यार हमें ना खुद गैस लिमिट बतानी होती है, ठीक है। इसमें गैस लिमिट हम डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा यार ये दो चीज़ें रिटर्न करता है, ये दो चीज़ें रिटर्न करता है। पहली यार बूल वैल्यू, ठीक है, ट्रू फॉल्स देगा अगर सक्सेस हुआ या फेलियर हुआ है, ठीक है। दूसरी चीज़ रिटर्न करता है यार बाइट में कुछ डेटा, ठीक है। एक सेकंड थोड़ा मिटाना पड़ेगा इसे, बाइट में कुछ डेटा, ठीक है, ये रिटर्न करता है जब हम कॉल का यूज़ करते हैं ईथर सेंड करने के लिए, ठीक है। इस चीज़ को सही से लिख देता हूँ मैं, इस चीज़ को सही से लिख देते हैं। जब भी कॉल का यूज़ करेंगे, ठीक है, जब भी कॉल का यूज़ करेंगे तो गैस लिमिट हम सेट करेंगे, ठीक है, बाय अस, ठीक है। और दूसरा चीज़ क्या है, ये बूल रिटर्न करता है और हमें देता है साथ के साथ बाइट भी रिटर्न में, ठीक है। बाइट भी रिटर्न, बाइट में क्या होता है, डेटा होता है कुछ, हमें डेटा रिटर्न करता है और बूल भी रिटर्न करता है। बूल किस लिए, ट्रू फॉल्स के लिए, और बाइट किस लिए होता है, कुछ उसमें डेटा होता है, ठीक है, हमें कुछ काम नहीं है डेटा का, ठीक है, अभी उसमें जाने की कोई जरूरत है नहीं, ठीक है जी। हमें दो चीज़ें रिटर्न करता है, पर इसमें नुकसान क्या है, इसका कुछ नुकसान तो होना चाहिए ना यार, कुछ भी तो, कुछ तो होगा नुकसान। जैसे Transfer में नुकसान क्या है, 2300 गैस की लिमिट है, ठीक है। इसमें नुकसान क्या है यार, इसमें नुकसान ये है जो सेंड में था, जो सेंड में था क्या था, हमें रिक्वायर यूज़ करना पड़ता है यार, हमें इसमें रिक्वायर यूज़ करना पड़ता है, ठीक है, हमें रिक्वायर यूज़ करना पड़ता है, क्यों, क्योंकि रिवर्ट नहीं करता चेंजेस को, ठीक है। जो दिक्कत हमें सेंड में थी ना रिवर्ट वाली, ठीक है, अगर स्टेट वेरिएबल को चेंज कर दिया या फिर जो गैस बची है फेलियर के केस में, ट्रांजैक्शन फेलियर के केस में हमें वापस नहीं मिलेगी, ठीक है। तो ये इसका, इसका कॉल का, कॉल का ड्रॉबैक है, ठीक है, जो कि सेंड का भी था, समझ गए। बस सेंड से क्या इसमें अच्छा है, इसमें अच्छा है गैस की लिमिट हम खुद सेट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए जी, इसलिए हम क्या यूज़ करते हैं जनरली, हम यूज़ करते हैं कॉल का या फिर ट्रांस-, Transfer का, किस चीज़ के लिए, सेंड करने के लिए ईथर का, ठीक है जी, इस बात का ध्यान रखना। चलिए यार, तो यार मैं सोच रहा हूँ ये वीडियो काफ़ी लंबी वैसी हो गई है, अगली वीडियो से यार कोड करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसके अंदर कोड करके दिखाऊंगा आपको दोनों चीज़ें, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय।